नवस्कार मित्रों आपका स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो का विशे है कि अफ्रेड मीनिंग इन हिंदी क्या होता है इंगलिश भाषा में अफ्रेड का उप्योग विशेशन के रूप में किया जाता है और अफ्रेड का हिंदी में अर्थ होता है भैभी अफ्रेड को आप हिंदी में डरा हुआ एवं त्रस्त एवं भयानवित भी कह सकते हैं सरलभाशा में यदि आप किसी भी कारण से डरे हुए हैं तो यहां कहा जा सकता है कि आप अफ्रेड हैं और इसी के साथ अब यहां पर इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद